हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मेरा नाम है अर्पित और आज हम बात करने वाले हैं FCI के बारे में, यानी कि Food Corporation of India ने रिसेंटली अभी 2021 में जो पोस्ट निकाली हुई है असिस्टेंट जनरल मैनेजर के लिए, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो इसमें हम देखेंगे कि क्या रहने वाला है सिलेबस का क्राइटेरिया, और हम देखेंगे कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है और कितनी पोस्ट निकली हैं, कितनी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए हैं, कितनी एससी के लिए हैं और कैसे आपको इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है और प्रिपरेशन कैसे करनी है। जितने भी आपके डाउट्स हैं उन सभी को लेकर के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना और ऑल नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर देना, जिससे आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन ईजिली मिल जाएगा। तो जैसा कि आपको पता होगा कि FCI ने अभी जो पोस्ट निकाली है उसमें कई सारी पोस्ट हैं जो कि असिस्टेंट जनरल मैनेजर के लिए हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट फील्ड से हैं। उसमें जो मेजर जो है टेक्निकल के लिए उसको लेकर के हम बात करेंगे। बाकी असिस्टेंट जनरल मैनेजर की पोस्ट अकाउंट्स में भी है और लॉ डिपार्टमेंट में भी निकाली गई है। इसके साथ ही साथ मेडिकल ऑफिसर की भी पोस्ट है, लेकिन हम स्पेशली बात करेंगे assistant general manager technical post के लिए। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। अगर आपने इसको पढ़ा है तो ठीक है, अगर आपने इसको नहीं पढ़ा है तो हम यहाँ पर इसको पूरा देखेंगे। तो जो इसमें वैकेंसीज़ हैं उनको यहाँ पे डिटेल में समझाया गया है। जैसा कि हम स्पेशली केवल बात करेंगे असिस्टेंट जनरल मैनेजर के लिए, वो भी टेक्निकल फील्ड के लिए। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो पे स्केल रखा गया है वो है सिक्सटी थाउजेंड से वन एट्टी लाख तक, ठीक है। यहाँ पर जो टोटल पोस्ट है वो ट्वेंटी एट है, जिसका डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर किया गया है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं एससी कैटेगरी के लिए पाँच पोस्टें हैं और एससी के लिए यहाँ पर एक पोस्ट रखी गई है और ओबीसी के लिए चार पोस्टें हैं। ईडब्ल्यूएस यानी कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए तीन पोस्ट हैं यहाँ पे, बाकी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए फोर्टीन पोस्ट हैं। तो ये हो गया यहाँ पर जो पोस्ट है उनका डिस्ट्रीब्यूशन कैटेगरी वाइज कैसे किया गया है। तो अदर पोस्ट के लिए भी यहाँ पे बताया गया है, लेकिन हम स्पेशली जो बात कर रहे हैं यहाँ पे assistant general manager for technical, मैं इन्हीं पोस्टों को की इसके बारे में ही क्यों बात कर रहा हूँ, क्योंकि इसी में एग्रीकल्चर, Food Technology और बायोटेक्नोलॉजी वाले एलिजिबल हैं। तो स्पेशली मैं बायोटेक्नोलॉजी और Food Technology वालों के लिए ही वीडियो बना रहा हूँ, तो मैं सिर्फ और सिर्फ इसी पोस्ट के लिए बात कर रहा हूँ, बाकी के बारे में नहीं कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आप जैसे कि देख पा रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है नोट में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं लिखा हुआ है नंबर ऑफ वैकेंसीज जो है वो वेरी कर सकती हैं, यानी कि नंबर ऑफ वैकेंसीज जो है वो बढ़ सकती हैं, बढ़ या घट सकती हैं। तो अभी जितनी पोस्ट हैं इसके आगे बढ़ने के चांसेस भी हैं, तो आप इसको भर सकते हैं और मोस्ट प्रोबेबली ये इसके चांस हैं कि ये पोस्टें बढ़ेंगी।
तो इसके आगे अगर हम थोड़ा सा बढ़ते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर अगर हम बात करें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है जो आपको जानना है, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बताया गया है, यानी कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो होनी चाहिए आपके पास वो क्या होनी चाहिए Assistant General Manager Technical के लिए। अगर आपने अपना बीएससी किया हुआ है, अगर आपने अपना बीएससी किया हुआ है in agriculture with 55% marks अगर आपकी ग्रेजुएशन में है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने बीटेक किया हुआ है, अगर इन केस ऑफ बीटेक अगर बात करें, बीटेक किया हुआ है या फिर आपने अपना बैचलर इन इंजीनियरिंग डिग्री ली हुई है फूड साइंस में, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम आपके 55% मार्क्स होने चाहिए। थर्ड नंबर पे आप देख पा रहे हैं, अगर आपने अपना बीटेक या फिर बीई किया हुआ है फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, या फिर Food Technology में, या फिर food science, food processing technology में, या फिर फूड प्रोसेस इंजीनियरिंग और फूड प्रोसेसिंग और फूड प्रिजर्वेशन एंड टेक्नोलॉजी में अगर आपने किया हुआ है विथ 55% मार्क्स मिनिमम आपके होने चाहिए, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने अपना बीटेक किया हुआ है किसमें, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग में, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ अगर आपने अपना बीटेक किया हुआ है बायोटेक्नोलॉजी में और या फिर बायोकेमिकल इंजीनियरिंग में या फिर एग्रीकल्चरल बायोटेक्नोलॉजी में किया हुआ है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम 55% मार्क्स आपके होने चाहिए, ठीक है। अगर हम बात करें in case of S C, S T या फिर पी डब्ल्यू डी जो कैंडिडेट्स होते हैं उनके लिए यहाँ पर जो मिनिमम परसेंटेज रखा गया है वो 50% रखा गया। बाकी जनरल कैटेगरी और ई डब्ल्यू एस है उसको जो है 55% होने चाहिए। अगर आप S C, S T, P W D से बिलोंग करते हैं तो वहाँ पर आपको कितने, अ, 50% अगर आपके मार्क्स है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो 5% का यहाँ पर रिलैक्सेशन है उन लोगों को। तो आगे बढ़ते हैं, तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं इस नोटिफिकेशन में उसके बारे में हम बात करेंगे। यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है, a candidate can apply only for any of the post code A B C D E. जहाँ यहाँ पे आपने देखा होगा पांच टाइप की जो पोस्ट हैं उनका कोड है A B C D E. तो कोई भी कैंडिडेट अगर अप्लाई करता है तो वो ये एक तरीके से अगर बोला जाए तो वो एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है यहाँ पर, ठीक है, एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकता। और यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है जो एप्लीकेशन मोड है वो ऑनलाइन रहने वाला है। यहाँ पर कोई भी हार्ड कॉपी एक्सेप्ट नहीं की जाएगी, ना ही कोई प्रिंटेड, ना ही कोई हार्ड कॉपी एक्सेप्टेड नहीं है। तो आपको जो भी करना है वो ऑनलाइन ही करना है, ठीक है। उसके बाद में अगर यहाँ पर देखें तो लिखा हुआ है प्रेस्क्राइब्ड क्वालिफिकेशन जो है और एक्सपीरियंस और एज लिमिट जो है वो एक एक दो हज़ार इक्कीस तक काउंट होगी। यानी कहने का मतलब अगर आपकी एज को लेकर के जो बात होगी, जो इंपॉर्टेंट डेट है वो एक एक दो हज़ार इक्कीस, ये इंपॉर्टेंट डेट है। और यहाँ पर अगर बात करें एक्सपीरियंस की, तो जो आपकी जो पोस्ट है यानी कि assistant general manager for technical, उसके लिए कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है, ये अदर पोस्ट के लिए है अगर एक्सपीरियंस की बात होती है तो।
उसके बाद में अगर हम यहाँ पर बात करें आगे, थोड़ा सा अगर आगे हम बढ़ें तो सिलेबस की अगर हम बात करें, उससे पहले यहाँ पर देखिए सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बताया गया है। तो सिलेक्शन प्रोसेस जो रहने वाला है, सबसे पहले आपका एक ऑनलाइन टेस्ट होगा, उसके बाद में इंटरव्यू होगा, यानी कि टू स्टेज में आपका ये पूरा सिलेक्शन प्रोसेस होने वाला है, ठीक है। तो इसमें यहाँ पर देखिए ये इंपॉर्टेंट लाइन लिखी हुई है कि जो आपका ऑनलाइन टेस्ट है, यानी कि जो आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, वो जो होगा उसका जो वेटेज रहेगा वो 90 परसेंट रहेगा, 10 परसेंट जो है आपका वो इंटरव्यू काउंट हो काउंट होगा, यानी कि 90 प्लस 10 का रेशियो रहेगा यहाँ पर आपके सिलेक्शन प्रोसेस में। उसके बाद में पैटर्न ऑफ ऑनलाइन टेस्ट की अगर बात करें तो हमें जो बात करनी है वो हमें बात करनी है assistant general manager for technical के लिए, जिसका पोस्ट कोड जो है वो बी है। यहाँ पर जो अगर आप देखेंगे कि ये जो दिया गया है नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस दिए गए, नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस कितने रहने वाले हैं, 180 रहने वाले हैं, ठीक है। जो आपको टाइम मिलेगा वो मिलेगा 2.5 आवर, यानी कि ढाई घंटे का समय आपको यहाँ पर मिलने वाला है। तो यहाँ पर अगर आप देख रहे हैं तो आपका जनरल एप्टीट्यूड भी पूछा जाएगा, ठीक है। तो जनरल एप्टीट्यूड में आपका क्या-क्या होगा, उसमें आप देख पा रहे हैं कि रीजनिंग, डेटा एनालिसिस और न्यूमेरिकल एबिलिटी होगी, एबिलिटी जो होगी वो 30 क्वेश्चंस यहाँ से आएंगे। उसके बाद में जो आपका जनरल अवेयरनेस, करंट अफेयर में जो होगा वहाँ पे आपके 30 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। उसके बाद में आप देख पा रहे हैं मैनेजमेंट एंड इथिक्स है, वहाँ से आपके 30 क्वेश्चन होंगे। उसके बाद में आप देख पा रहे हैं एग्रीकल्चर और एग्रीकल्चर इकोनॉमी, कंप्यूटर अवेयरनेस, यहाँ से आपके 30 क्वेश्चन आएंगे। उसके बाद में जब आप देखेंगे कि जो आपका रिलेवेंट डिसिप्लिन है, यानी कि आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसमें जो आपका मेजर जो टेक्निकल पोर्शन होगा वहाँ से जो चीज़ें पूछी जाएंगी वो आपके 60 क्वेश्चंस आएंगे, जो कि दो दो मार्क्स के होंगे, यानी कि वहाँ पे जो वेटेज होगा आपका 120 मार्क्स का होगा और ये जो बाकी रेस्ट ऑफ द जो पोर्शन है वो आपका कितने का होगा, वो आपका 60 मार्क्स का होगा, क्योंकि वहाँ पे पर क्वेश्चन के लिए जो मार्क्स रखा गया है वो 0.5 रखा गया है, ठीक है। इसके बाद में आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि इस एग्ज़ाम में जो निगेटिव मार्किंग है वो नहीं रखी गई है, यानी कि आपको कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, आप सभी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे निगेटिव मार्किंग नहीं है, तो डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद में जो हमारा जो पोस्ट है वो उसका कोड जो है वो बी है, तो बी सी डी ई के लिए तो सेम पैटर्न है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि जो जनरल एप्टीट्यूड है वहाँ पर 120 क्वेश्चंस आएंगे, यानी कि 120 क्वेश्चंस होंगे जिनके लिए 0.5 मार्क्स होंगे, यानी कि 60 मार्क्स का ये हो गया आपका। उसके बाद में जो आपका रिलेवेंट टेक्निकल डिसिप्लिन होगा, यानी कि जो मेजर आप सब्जेक्ट्स से जो चीज़ें पूछी जाएंगी, टेक्निकल नॉलेज जो आपको होना चाहिए, उसमें 60 क्वेश्चंस आएंगे जिसके लिए 2 मार्क्स होंगे पर क्वेश्चन के लिए। तो यहाँ पे 120 मार्क्स का हो जाएगा, यानी कि 120 प्लस 60, यानी कि टोटल जो ऑल ओवर जो आपका वेटेज बनेगा जाके एग्जाम का वो बनेगा जाके 180 मार्क्स का, ठीक है। उसके बाद में जो जो आपका पोस्ट कोड बी टेक्निकल जो असिस्टेंट मैनेजर है, Assistant General Manager Technical के लिए जो सिलेबस है, जो कि मेन आपका जो टेक्निकल सिलेबस है, यानी कि टेक्निकल डिसिप्लिन में जो सिलेबस है, उसके बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो रहने वाले हैं, जो मेजर सब्जेक्ट्स हैं, वो आपका एक तो एग्रीकल्चर रहेगा, दूसरा बायोटेक्नोलॉजी रहेगा, तीसरा रहेगा एंटोमोलॉजी, चौथा रहेगा केमिस्ट्री और पांचवें में जो कुछ एक्ट्स वगैरह हैं उसके बारे में हम देखेंगे, जैसे पीएफए एक्ट हो गया और जो आपका एफएसएसए यानी कि food safety and standard act, इसके बारे में। तो ये कुछ एक्ट्स के बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। बाकी एग्रीकल्चर में आप देखेंगे कि जो बेसिक प्रिंसिपल ऑफ क्रॉप्स वगैरह हैं उनके बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए। तो अगर आप एग्रीकल्चर से हैं तो, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ऐसे ही बायोटेक्नोलॉजी वालों के लिए यहाँ पे माइक्रोब्स और beneficial and harmful genetic engine microbes के बारे में पढ़ेंगे, जो बेनिफिशियल और हार्मफुल कौन-कौन से होते हैं, जेनेटिक इंजीनियरिंग की बात होगी और बायोटेक्नोलॉजिकल प्रिंसिपल्स के बारे में देखेंगे और इकोनॉमिक बायोटेक्नोलॉजी क्या है, तो इन सब बारे में हम देखेंगे इसमें सिलेबस में। और आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा एंटोमोलॉजी में बेसिक एंटोमोलॉजी और इकोनॉमिक एंटोमोलॉजी और बेनिफिशियल एंड हार्मफुल इंसेक्ट्स कौन-कौन से होते हैं। तो मेजर सब्जेक्ट्स के बारे में आपको इतना नॉलेज होना चाहिए। केमिस्ट्री की बात करें तो फिजिकल केमिस्ट्री में स्ट्रक्चर और स्ट्रक्चर ऑफ एटम्स के बारे में, केमिकल बॉन्डिंग और रेडियो एक्टिविटी और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जब देखेंगे तो आपको पीरियडिक टेबल्स वगैरह के बारे में देखना पड़ेगा, बेसिक मेटल्स के बारे में एंड नॉन मेटल्स के बारे में। उसके बाद में आप देखेंगे कि जो आपका ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में है उसमें कि बेसिक ऑफ एल्केन्स वगैरह क्या होते हैं वो देखना होगा, एल्केन्स, एल्केन, एल्काइंस वगैरह, और एल्कोहल्स और एल्डिहाइड्स और एसिड्स के बारे में पढ़ना होगा, यानी कि नॉर्मल। और उसमें बायोकेमिस्ट्री का भी थोड़ा पोर्शन होगा जिसमें आप कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन और फैट्स के बारे में देखेंगे। उसके बाद मैं एक्ट्स के बारे में बता ही चुका हूँ, एक्ट्स के बारे में थोड़ा सा आपको नॉलेज होना चाहिए। तो ये आपका जो पोर्शन है इतना इतना पोर्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि ये आपको 120 मार्क्स दिलाएगा, ठीक है। तो 120 नंबर का है, इसका वेटेज काफ़ी ज़्यादा है। अगर आप इसमें अच्छा स्कोर कर लेते हैं तो आपके चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो ये था आपका जो मेन सिलेबस रहने वाला है। ऊपर 60 मार्क्स का जो है आपका वो जनरल एप्टीट्यूड और जनरल अवेयरनेस वगैरह रहने वाला है, वो कॉमन रहेगा सभी पोस्ट के लिए, लेकिन ये डिफरेंट रहेगा। उसके बाद में आगे देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं। इंपॉर्टेंट यही है, candidate can apply for only of one post, ये मैं बता ही चुका हूँ आपको। उसके बाद में यहाँ पे आ, ये है कि जैसे ही आप एग्ज़ाम देते हैं, एग्ज़ाम के बाद में जब आपका रिज़ल्ट आएगा उसके बाद में जो आगे की चीज़ें हैं, इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया जाएगा या नहीं बुलाया जाएगा, सारी चीज़ें आपके मेरिट पे डिपेंड करती हैं। मतलब आपके मार्क्स कैसे हैं उसके अकॉर्डिंग ही लोगों को सेलेक्ट किया जाएगा इंटरव्यू के लिए। तो आप जितना अच्छा स्कोर करते हैं उतने ज़्यादा चांसेस आपके बढ़ जाते हैं इंटरव्यू के लिए। जब आप इंटरव्यू में बैठ जाते हैं तो आपके और ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं सिलेक्शन के लिए। उसके बाद में इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि अगर आप किसी सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट में काम कर रहे हैं तो अगर आप FCI के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको एनओसी सर्टिफिकेट बहुत ज़रूरी होगा, यानी कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा। अगर आप किसी प्राइवेट फर्म या फिर प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में जॉब करते हैं तो वहाँ से आपको एनओसी लेने की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन अगर आप किसी गवर्नमेंट सेक्टर में एम्प्लॉई हैं तो आपको ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये तो बेसिक चीज़ है। इसके अलावा जो कुछ एग्ज़ाम सेंटर्स के बारे में यहाँ पे दिया हुआ है तो वो आप देख सकते हैं। इसके अलावा और जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं इसमें कि मतलब कि जो सिलेबस है उसकी आपको प्रिपरेशन कैसे करनी है तो मैंने आपको बता दिया है। इसके अलावा मैं एक और डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा जिसमें हम देखेंगे कि आपको कैसे पढ़ना है और कैसे आपको जो इसका मेन टेक्निकल वाला सिलेबस है उसको आपको फिनिश करना है। फ़ीस की अगर बात करें, जैसे फ़ीस के बारे में मैंने अभी तक डिस्कस नहीं किया है, तो फ़ीस जो रहने वाली है वो वन थाउजेंड रहने वाली है, जो कि रहेगी एक तरीके से ई डब्ल्यू एस और जनरल कैटेगरी के लिए और ओ बी सी के लिए। बाकी एस सी एस टी और वुमेन कैंडिडेट जो है वो इस फ़ीस से एग्जेम्प्टेड रहेंगे, यानी कि उनको यहाँ पे छूट मिल रही है एक तरीके से, उनको कोई भी फ़ीस चार्ज नहीं देना है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है गर्ल्स के लिए, फीमेल कैंडिडेट्स के लिए, तो वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में प्रोसीजर फॉर अप्लाइंग फॉर्म अगर बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले जो स्टेजेस हैं वो आपकी एक एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन होगा। सबसे पहले जब आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो आपको फ़ीस सबमिट करनी होगी। फ़ीस सबमिट करने के बाद में आप डॉक्यूमेंट्स स्कैन एंड अपलोड्स पे जाएंगे, तो वहाँ पर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे, उसके बाद में आपको सबमिट करना होगा, ठीक है। तो इसकी जो लास्ट डेट है वो इकतीस मार्च है, ठीक है। तो इस, इससे पहले आपको फॉर्म को भर लेना है जिससे आप डिले ना हो। और बाकी जो चीज़ें हैं वो हम आगे डिस्कस करेंगे, और अगर बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो मुझे लगता है कि रह गई होंगी तो उनके लिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं। इसके अलावा अगर आप सिलेबस से रिलेटेड एक और वीडियो चाहते हैं जिसमें आप डिटेल्ड एनालिसिस चाहते हैं सिलेबस का, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हैं जिनको आप देख लीजिए, यानी कि एक तीन से आपका एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है, इकतीस तीन आपकी लास्ट डेट है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे दिया हुआ है कि जो आपका कॉल लेटर है, यानी कि जो एडमिट कार्ड वगैरह है वो कब होगा, वो आपका एग्ज़ाम से 10 से 15 दिन पहले आपको मिल जाएगा, ठीक है। और उसके बाद में जो एग्ज़ाम की जो डेट है, अभी टेंटेटिव डेट जो रखी गई है मई और जून 2021 रखी गई है। बाकी जो भी चीज़ें होंगी FCI की तरफ से वो नोटिफिकेशन के द्वारा अपडेट दे देंगे, ठीक है। तो ये था इस वैकेंसी के बारे में। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। तो इसके अलावा और कुछ आप पूछना चाहते हैं तो मुझे आप कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। तब तक के लिए thank you, have a nice day, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।